Hello everyone, this is Neel from Stock Satellite. आज हम लोग एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं, which is breakout and retest. हम लोग सभी Breakout में या तो retest में ट्रेड ज़रूर करते होंगे, लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है, जैसे ही हम लोगों ने Breakout में एंट्री लिया, मार्केट वहाँ से रिवर्सल हो गया, उसके बाद हम लोग का स्टॉप लॉस दिखा, स्टॉप लॉस हिट हो गया, या तो हम लोग का बहुत बड़ा लॉस दिखाने लगा। हम लोग वेट करते रहे retest का, लेकिन retest आया नहीं, Breakout होने के बाद प्राइस डायरेक्ट ऊपर चला गया। तो बहुत सारा प्रॉब्लम्स होता है Breakout retest रिलेटेड। तो सारे प्रॉब्लम्स के बारे में आज हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे। नॉट ओनली प्रॉब्लम्स, उसका सोल्यूशन भी हम लोग इसी भी वीडियो में आपको मिल जाएगा। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखना। तो सबसे पहले हम लोग एक काम करते हैं, प्रॉब्लम्स क्या होते हैं उसके बारे में बात करते हैं। यूजुअली दो तरीके का Breakout का सिनेरियो आपको देखने के लिए मिलेगा। सबसे पहले हम लोग फर्स्ट वाला डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग क्या है, रेजिस्टेंस है। क्या है, रेजिस्टेंस है। अभी प्राइस नीचे की साइड में अप साइड में आ रहा है, नीचे की साइड से मतलब यहाँ कहीं इसी कहीं लेवल से अप साइड में आ रहा है। यहाँ पे आया, थोड़ा सा एक रेजिस्टेंस लेकर प्राइस Breakout दे दिया। क्या दे दिया, Breakout दे दिया, इतना बड़ा एक Breakout दे दिया। तो Breakout जैसे ही क्लोजिंग दिया उसके बाद हम लोग एंट्री लेते हैं। फिर से बता देता हूँ, जो लोग क्लोजिंग के पहले एंट्री लेते हैं, कभी क्लोजिंग के पहले एंट्री लेना, doesn't matter retest, doesn't matter breakout, candle जब तक क्लोज नहीं करेगा आपका एंट्री नहीं होगा, क्लोजिंग होगा उसके बाद एंट्री। ये पहले सुधार लो। बहुत लोग क्लोजिंग से पहले ही एंट्री ले लेते हैं और ऐसा टाइप का कुछ कैंडल बन जाता है, उसके बाद प्राइस नीचे आ जाता है। तो ये मत करने देना, ठीक है। आपका क्लोजिंग मिलेगा उसके बाद ही आपको एंट्री लेना है। एनीवे, यहाँ पे एक क्लोजिंग मिल गया आपको, ठीक है, उसके बाद आपने एंट्री लिया। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, उसके बाद प्राइस यहाँ पे एक डोजी टाइप का कैंडल बनाया। मैं एक सिनारियो आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। उसके बाद प्राइस नीचे आने लगा, उसके बाद जहाँ से Breakout दिया था उसके नीचे भी प्राइस आ गया, क्लोजिंग नहीं दिया लेकिन प्राइस अभी भी आ गया। अभी प्रॉब्लम क्या है, आपने यहाँ पे समवेयर अराउंड 100, 101 ऐसा टाइप का कोई प्राइस में खरीदा होगा और अभी प्राइस चल रहा है मान लीजिए 95, तो ऑलमोस्ट पाँच छः रुपये का आपका लॉस चल रहा है। बेस्ड ऑन क्वांटिटी, आपने हज़ार क्वांटिटी ले आए तो आपका पाँच हज़ार का लॉस दिखा रहा होगा। तो बहुत लोग क्या होता है, इसके नीचे स्टॉप लॉस रखते हैं, उनका एसएल हिट हो जाता है। बहुत लोग क्या करते हैं, इतना बड़ा लॉस वो लोग झेल नहीं पाते, वो लोग सोचने लगते हैं अरे मैं जैसे एंट्री लेता हूँ प्राइस मेरे अगेंस्ट में चला जाता है, मार्केट में मेरे कुछ नहीं रखा, वो लोग एग्जिट हो जाते हैं। तो ये सबसे पहला प्रॉब्लम वो लोग फेस करते हैं। अभी ठीक है, अभी वो लोग फिर शपथ ले लेते हैं कि नहीं मार्केट अगर ऊपर जाता है, मार्केट जब नीचे आएगा retest होगा तभी मैं एंट्री लूँगा। चलो बहुत बढ़िया। अभी एक दूसरा सिनेरियो देखते हैं। हम लोग अभी प्रॉब्लम्स के बारे में बात कर रहे हैं, सोल्यूशन इसके बारे में बाद में देंगे, ठीक है। अभी एक दूसरा हम लोग देखते हैं सिनेरियो। अभी मान लीजिए फिर से यहाँ पे मैंने एक रेजिस्टेंस ड्रॉ किया, यहाँ पे ये रेजिस्टेंस पॉइंट है, प्राइस नीचे की साइड में आया, इसी लेवल के आसपास आके एक रेजिस्टेंस लिया, यहाँ पे फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर रेजिस्टेंस लिया, फिर नीचे आया। यहाँ पे टाइम स्पेंड किया, मैं जो बताना चाह रहा हूँ, एक प्राइस एक्शन बिल्डअप हुआ पॉजिटिव, उसके बाद Breakout हुआ। क्या हुआ, Breakout हुआ। तो आप लोगों ने क्या किया, कैंडल क्लोज के बाद एंट्री लेना है आपको, नहीं लेना है आपको, क्योंकि लास्ट टाइम आपने लिया था, आपका इसके बाद नीचे आ गया था। तो आप क्या किया, आप वेट करोगे कि प्राइस नीचे आएगा यहाँ पे retest बनेगा कोई, उसके बाद ही मैं एंट्री लूँगा। तो आप वेट कर रहे हो, लेकिन अभी क्या हुआ प्राइस, मैं इसको डिलीट करता हूँ पहले, प्राइस retest करने आया ही नहीं, प्राइस यहाँ से ऊपर चला गया। तो आप सोचने अरे यार उस टाइम में एंट्री किया, ऊपर नहीं गया, retest करने आ गया, इस बार मैं retest का वेट कर रहा हूँ तो प्राइस यहाँ से ऊपर चला गया। तो मैं कैसे समझूं कि प्राइस कब breakout करने के बाद डायरेक्ट ऊपर जाएगा और प्राइस कब breakout करने के बाद retest करने के लिए आएगा। तो ये मैं आपको समझाता हूँ। अभी सबसे पहले वाला सिनेरियो देखते हैं, वो जो प्रॉब्लम था उसके बारे में पहले सोल्यूशन देख लेते हैं। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, तो पहले वाला सिनेरियो है, फर्स्ट वाला प्रॉब्लम। मार्केट देखिए नीचे से अपसाइड में मोमेंटम करते हुए आ रहा है, मतलब बहुत लोग यहाँ पे खरीदा है, कुछ लोग यहाँ पे खरीदा है, कुछ लोग यहाँ पे खरीदा है, तो उन सबका क्या दिखा रहा है, क्या दिखा रहा है? उन लोगों ने यहाँ पे खरीदा तो यहाँ पे प्रॉफिट दिखा रहा है, जो लोगों ने यहाँ पे खरीदा प्राइस अभी यहाँ पे तो उनका भी प्रॉफिट दिखा रहा है, सबका प्रॉफिट चल रहा है अभी। तो आपका प्रॉफिट चल रहा है, कंटिन्यूसली प्राइस ऊपर जा रहा है, क्या आपका प्रॉफिट आप काट दोगे? क्या आपका प्रॉफिट आप काट दोगे? नहीं काटोगे ना, जब तक प्रॉफिट चल रहा है चलने दो। हम लोग हमेशा बोलते रहते कि प्रॉफिटेबल ट्रेडर को, प्रॉफिटेबल ट्रेड को चलने दो, जो भी लॉस दे रहा है उसको फटाफट काट लो, हम लोग ये बोलते हैं ना। तो सेम सिनेरियो है यहाँ पे, प्रॉफिटेबल ट्रेड्स को लोग चलने देते हैं। अभी अपसाइड में यहाँ पे थोड़ा सा रेजिस्टेंस लिया, इसका breakout हो गया। तो यहाँ पे क्या कोई भी प्रॉफिट बुकिंग आपको दिख रहा है? नहीं दिखा। जब यहाँ पे यहाँ पे breakout होने के बाद आपने एंट्री लिया, आपने एंट्री ले लिया मान लीजिए यहाँ पे, तो अब यहाँ पे थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग आने लगा। जैसे ही उन लोगों ने देखा उनका सिग्निफिकेंट अमाउंट ऑफ प्रॉफिट थोड़ा बहुत लॉस होने लगा, मतलब थोड़ा बहुत प्रॉफिट उनका डिक्रीज होने लगा, तो उनके मन में क्या आएगा, फियर आएगा। जो लोग यहाँ पे खरीदे होंगे कि वो उन लोगों का प्रॉफिट कम हो रहा है ड्रास्टिकली फटाफट, तो वो लोग लॉस सेल करना स्टार्ट करेंगे। जैसे ही सेल करेगा प्राइस फटाफट नीचे आएगा। जो लोग मिस कर दिया था ये जो पूरा जर्नी है, वो लोग क्या करेंगे, फिर रेडी होंगे कि क्योंकि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस था, यहाँ पे फिर फिर प्राइस आएगा तो यहाँ पे ये रेजिस्टेंस फिर सपोर्ट बन गया होगा, तो यहाँ पे हम लोग बाई करेंगे। फिर प्राइस जब नीचे आएगा वो लोग वो उन लोगों को अच्छा अपॉर्चुनिटी मिलेगा ये प्राइस को कम दाम में प्राइस फाइंड करने का, तो वो लोग यहाँ पे बाई करना स्टार्ट करेंगे। फिर प्राइस इसी लेवल के ऊपर क्लोजिंग देगा, फिर ऊपर जाएगा। तो मैं क्या बताना चाह रहा था, अगर प्राइस नीचे की साइड से अप साइड में मोमेंटम कर रहा है और यहाँ पे थोड़ा टाइम स्पेंड ना करके यहाँ पे थोड़ा रेजिस्टेंस लेके breakout कर रहा है, तो ऐसे ट्रेड में आपको हमेशा एक retest देखने के लिए मिलेगा। There is a 95% to 90% of the chance the price will come down to particular level to make a retest. अब ये retest सक्सेसफुल होता है नहीं होता है वो आपको कैंडल से ही पता चल जाएगा। ऐसा टाइप का कुछ कैंडल बनेगा या यहाँ पे कुछ ऐसा टाइप का कैंडल बनेगा, retest हो गया, उसके बाद प्राइस यहाँ से ऊपर जाएगा। तो अगर प्राइस नीचे की साइड से आ रहा है, यहाँ पे कोई प्राइस बिल्डअप नहीं है, थोड़ा सा रेजिस्टेंस लेके breakout हो गया है, मतलब प्रॉफिट बुकिंग अभी तक नहीं हुआ है, प्रॉफिट बुकिंग आने दीजिए, प्राइस को नीचे आने दीजिए, उस पर्टिकुलर सपोर्ट को एज ए सपोर्ट की तरह ट्रीट करने दीजिए, रेस्पेक्ट करने दीजिए, उसके बाद एंट्री कीजिए, आपका अच्छा प्रॉफिट दिखेगा। एंट्री करोगे उसके बाद डायरेक्टली आपको प्रॉफिट दिखेगा, आपका लॉस दिखेगा ही नहीं।
ये हो जाता है फर्स्ट सिनेरियो। अभी retest का सिनेरियो क्या है, अभी देखिए जहाँ पे retest आपको नहीं मिला उसके बारे में बात करते हैं। अभी लीजिए फिर से एक रेजिस्टेंस है, सेकंड वाला सिनेरियो बात करते हैं। यहाँ पे रेजिस्टेंस है, प्राइस नीचे से फिर आया, यहाँ पे आके रेजिस्टेंस लिया, प्राइस नीचे आ गया, ठीक है। उसके बाद फिर ऊपर जा रहा है, जिन लोगों ने अभी तक प्रॉफिट, फिर यहाँ से रेजिस्टेंस लेके नीचे आ गया, वो लोग डर गए कि यहाँ पे दो बार रेजिस्टेंस ले चुका है, डबल टॉप बन चुका है, वो लोग सेल करना स्टार्ट करेंगे, फिर प्राइस नीचे आएगा, फिर लोग बाई करेंगे, फिर ऊपर जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा बहुत साइडवेज हो गया मार्केट, एक प्राइस एक्शन बिल्डअप हो रहा है, सेलर्स ऊपर से पुश कर रहे हैं, बायर्स ऊपर से पुश कर रहे हैं। अभी यहाँ पे बहुत देर टाइम स्पेंड करने के बाद अगर ये जोन का अपसाइड में breakout होता है तो हम लोग क्या करते हैं, साइडवेज जोन का जहाँ पे breakout होता है उसमें क्या स्पीड मिलता है, तो जैसे ही breakout होगा इसमें retest करने के लिए नहीं आएगा, यहाँ पे डायरेक्टली अपसाइड में मोमेंटम रहेगा, क्योंकि इतना देर से बायर्स यहाँ पे एक्यूमुलेट हो रहे हैं, उनको जैसे ही यहाँ पे breakout मिलेगा वो लोग फटाफट बाई कर लेंगे, उस टाइम में retest करने के लिए नहीं आएगा। उस टाइम में अगर retest भी होता है बहुत दूर अपसाइड में जाने के बाद शायद ये जो पूरा जर्नी हुआ इसका 50-60% के आसपास retest करेगा, उसके बाद फिर यहाँ से अपसाइड में चला जाएगा। तो अगर ऐसे टाइप का प्राइस एक्शन आपको दिख रहा है कि रेजिस्टेंस के पास अगर टाइम स्पेंड कर रहा है, अगर breakout होता है, क्लोजिंग मिलता है, तब आपको फटाफट इसी लेवल पे बाई कर लेना है, ठीक है। तो तब आपको अच्छा अपसाइड में मोमेंटम देखने के लिए मिलेगा, तब वो retest करने के लिए नहीं आएगा, चांसेस बहुत कम हो जाता है। क्लियर? तो आपको अभी पता चल गया कब प्राइस breakout होने के बाद डायरेक्ट ऊपर जाएगा, कब प्राइस breakout होने के बाद retest करने के लिए आएगा। अकॉर्डिंग टू that आप अपना Trading प्लान कर सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ठीक है।